दोस्तों अगर आपको भारतिय टीम की ये एतिहासिक जीद पसंद आई हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें भारत और न्यूजिलेंग के बीच चल रही वर्डे सीरीज के तीसरे मुकबले में भारतिय टीम ने न्यूजिलेंग को पहले गेंद बाजी करते हुए 243 रनों पर वेल आउट कर दिया भारतिय गेंद बाजी आक्रमन के आगे न्यूजिलेंग की पारी पूरी तरह डगमागा गई न्यूजिलेंग कम्तान किन विलियमस ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का निरने लिया था लेकिन उनका ये निरन गलत रहा और न्यूजिलेंग की पारी 250 रनों का आकरा भी पार कर न पाई। भारतिय टीम की तरफ से सबसे ज्यादा तीन विकेट्स मुहम्मत शमी ने लिए। उनके बाद भुवनेश्वर कुमार या जुवेंदु चहल और हार्धिक पांधिया ने 12 लिए। उसके बाद आई भारतिय टीम की शुरुओार ठीक ठाक रही रोहिद शर्मा और शिकरदवन ने पहले विकेट के लिए 49 रन चोड़े। उसके बाध पहला विकेट शिकरदवन का मिला। उनके बाद आए। विराट कोहली और रोहिच शर्मा के बीच बेहितरीन इसके बाद दूसरा जटका भारतिय टीम को रोहिद शर्मा के रूप में लगा उनोंने 6 रन बनाए, उनके बाद नियूजेलेंग को सबसे बड़ी विकेट विराज कोफुली के रूप में ली उनोंने 7 रन बनाए, उनके बाद आये अंबाति राएडू और दिनेर कार्तिक बहतरीन साथेदारी करते हुए भारतिय टीम को एक आसान सी जीत दिला दी। भारतिय टीम ने ये मुकाबला जीत कर इतिहास रज दिया। भारत में इस पांच मैचों की वनड़े सीरीज में तीन शुने की अजय बढ़त बना ली है। भारतिय टीम ने ये मुकाबला जीत कर स अब्जा कर लिया है और साथ ही साथ पिछले 10 साल से न्यूजी लैंड में पहली बार भारतिय टीम में 12 सीरीज जीती है तो दोस्तों आपके मुताबिक इस मैच का असली मैन आफ दे मैच कौन है आप उस हिलारी का नाम नीचे कमेंट में जरूर दिल जिएगा